आज की हमारी class H D P second year के लिए इंट्रोडक्टरी वेटनरी क्लिनिकल मेडिसिन की है और मेडिसिन के अंतर्गत अपन पढ़ रहे थे पाचन तंत्र से संबंधित बीमारियाँ और उसमें तीन डिजीजेज अपनी हो गई थी, स्टोमेटाइटिस, फेरिंजाइटिस और इसोफेजाइटिस। आज अपन पाचन तंत्र की चौथी बीमारी के बारे में पढ़ेंगे जिसका नाम है इसोफेजियल ऑब्स्ट्रक्शन या Choke. इसोफेजियल ऑब्स्ट्रक्शन या Choke का मतलब होता है कि किसी कारणवश पशु के ग्रसिका के मार्ग में अवरोध पैदा होना इसोफेजियल ऑब्स्ट्रक्शन कहलाता है। इसोफेजियल ऑब्स्ट्रक्शन का मतलब ये होता है कि पशु के इसोफेगस में किसी बाह्य वस्तु या आहार के फंस जाने के कारण अचानक रुकावट आ जाना। तो अब अपन देखते हैं कि इसोफेजियल ऑब्स्ट्रक्शन या Choke के कारण कौन-कौन से हैं, ऐसे कौन-कौन से कारक हैं जिनकी वजह से पशु के इसोफेजियल ऑब्स्ट्रक्शन या Choke हो सकता है। तो इसोफेजियल ऑब्स्ट्रक्शन या Choke के पशुओं में मुख्य रूप से तीन कारण होते हैं। इसमें आपके पहला कारण है ग्रसिका में रुकावट के कारण। दूसरा है ग्रसिका की भित्ति पर बाहर से कोई दबाव पड़ता है तो उस दबाव के कारण भी इसोफेजियल ऑब्स्ट्रक्शन हो सकता है। तीसरा कारण है आपका कि ग्रसिका की भित्ति में कोई परेशानी या दिक्कत होने के कारण भी इसोफेजियल ऑब्स्ट्रक्शन हो सकता है। तो सबसे पहले अपन पहला कारण देखते हैं ग्रसिका में रुकावट के कारण, यानी ऐसे कौन-कौन से कारक हैं जो ग्रसिका के मार्ग को अवरुद्ध कर सकते हैं। जैसे कई बार पशु साबुत आलू, प्याज, मौसमी, सेब, आम, गोभी, शलगम आदि खा लेता है। तो ये जब पशु मुंह से निगल लेता है तो निगलने के दौरान कई बार ये जो आहार है या खाद्य पदार्थ है वो पशु के इसोफेगस या ग्रसिका में फंस जाता है और फंसने के कारण ग्रसिका का मार्ग क्या होता है, अवरुद्ध हो जाता है। अवरुद्ध का मतलब होता है कि पशु जो भी दूसरी चीज़ खाता है वो चीज़ आगे नहीं जा पाती है, ग्रसिका से आगे स्टोमक में नहीं पहुंच पाती है। क्यों नहीं पहुंच पाती? क्योंकि वो वस्तु है या आहार है या खाद्य पदार्थ है जो पशु के इसोफेगस में फंस गया है और इसोफेगस से आगे कोई वस्तु तभी जाएगी जब इसोफेगस का मार्ग खुला होगा या साफ होगा। दूसरा है घोड़ों में जिलेटिन कैप्सूल। कई बार जब घोड़ों को अपन बीमारी के कारण या अन्य किसी कारण से जिलेटिन कैप्सूल देते हैं तो वो कैप्सूल भी पशु के इसोफेगस में जाकर चिपक जाते हैं और कैप्सूल चिपकने के कारण इसोफेगस का जो मार्ग है वो अवरुद्ध हो जाता है।
नेक्स्ट कारक है स्टोमक ट्यूब का टुकड़ा। जब अपन पशु को मुँह मार्ग से दवाई पिलाते हैं तो दवाई पिलाते समय इसोफेगस है, उस इसोफेगस में जो आपकी स्टोमक ट्यूब होती है उसका कोई टुकड़ा अगर टूट के रह जाता है तो उसके कारण भी इसोफेगस का मार्ग अवरुद्ध हो जाता है। नेक्स्ट है रबर की गेंद, लकड़ी का टुकड़ा, ये भी कई बार पशु खा लेता है, या जब बच्चे वगैरह खेलते रहते हैं और गेंद वगैरह उनके पास चल जाता है, ध्यान नहीं देते अपन, तो जब गेंद को पशु खाने की कोशिश करता है तो खा लेता है, तो गेंद भी कई बार पशु के इसोफेगस में जाकर फंस जाती है। नेक्स्ट है ग्रसिका की भित्ति पर बाहर से पड़ने वाला दबाव, यानी कि जब पशु के जो साइड में लिम्फ नोड्स पाई जाती है उन लिम्फ नोड में इन्फ्लामेशन हो गया तो इन्फ्लामेशन के कारण उनका आकार बढ़ जाता है, और जब इनका आकार बढ़ जाता है लिम्फ नोड्स का तो ग्रसिका का मार्ग क्या हो जाता है, छोटा हो जाता है या सकड़ा हो जाता है, जिसके कारण पशु अन्य आहार या खाद्य पदार्थ को निगल नहीं पाता है। तो इसमें आपका सबसे पहला कारक है मीडियास्टिनल लिम्फ नोड की टीबी या कैंसर। जो आपके पशु के इसोफेगस के साइड में दोनों तरफ लिम्फ नोड पाई जाती है। लिम्फ नोड का मतलब है लसिका, लसिका ग्रंथियां पाई जाती है। उन लसिका ग्रंथियों में टीबी हो जाती है या कैंसर हो जाता है तो उसके कारण क्या होता है कि उनकी साइज है वो बढ़ जाती है, और उनकी साइज बढ़ने के कारण इसोफेगस का मार्ग है वो सकरा हो जाता है, तो कोई भी आहार है वो इसोफेगस से आगे नहीं जा पाता है। नेक्स्ट कारक है आपके मीडियास्टिनम या सर्वाइकल फेसिया में गांठ के कारण। वहाँ पे सर्वाइकल फेसिया है, इस भाग में अगर पशु के कोई गांठ या ट्यूमर हो जाती है तो उस गांठ का भी दबाव है जो पशु के इसोफेगस पे पड़ता है और उसके कारण आहार है जो नीचे नहीं जा पाता है। नेक्स्ट कारक आपका इसोफेजियल पैरालिसिस। इसोफेजियल पैरालिसिस का मतलब होता है कि ग्रसिका की मांसपेशियों में अचानक किसी प्रकार का खिंचाव आ जाता है तो उसके कारण भी ग्रसिका का मार्ग अवरुद्ध हो जाता है और पशु के इसोफेजियल ऑब्स्ट्रक्शन या Choke नामक डिजीज हो सकती है। नेक्स्ट है इसोफेजियल हाइटस हर्निया। हर्निया का मतलब होता है कि किसी अंग के अपनी गुहा से निकलकर किसी दूसरी गुहा में प्रवेश करना या किसी अंग का अपनी गुहा से बाहर निकलना ही हर्निया कहलाता है। तो जब इसोफेगस का हर्निया हो जाता है तो उस हर्निया के कारण भी इसोफेगस का मार्ग है जो अवरुद्ध हो जाता है।
नेक्स्ट है दूसरा कारक, ग्रसिका की भित्ति में कोई परेशानी। जब क्या होता है कि स्पाइरोसिरा ल्यूपी नामक परजीवी है, वो परजीवी ग्रसिका की भित्ति में बनी गांठ स्पाइरोसिरा ल्यूपी परजीवी के कारण ग्रसिका की भित्ति में गांठ बन जाती है। एक परजीवी या पैरासाइट का नाम आपके स्पाइरोसिरा ल्यूपी। ये परजीवी जब पशु के इसोफेगस में इन्फेक्शन करता है या प्रवेश करता है तो उस दौरान जो इसोफेगस की वाल या भित्ति होती है वहाँ पर एक गांठ बन जाती है और उस गांठ के कारण इसोफेगस का मार्ग है वो अवरुद्ध हो जाता है। तो ये आपके तीनों कारक हो गए। इसके बाद में अपन देखते हैं कि जब पशु के इसोफेगस में इन्फ्लामेशन हो जाता है या उसका मार्ग अवरुद्ध हो जाता है तो उस दौरान पशु में क्या लक्षण दिखाई देते हैं। तो सिम्टम ऑफ इसोफेजियल ऑब्स्ट्रक्शन, सबसे पहला लक्षण यही है कि गाय भैंस में चोक कहाँ होता है, तो गाय भैंस में चोक है जो इसोफेगस के ऊपरी भाग में होता है। ऊपरी भाग का मतलब है सर्वाइकल भाग में होता है। सबसे पहले सर्वाइकल भाग ही आता है इसोफेगस का, जहाँ पे सर्वाइकल वर्टिब्री पाई जाती है। तो गाय भैंस में चोक आपको पूछ ले कि कौन से भाग में होता है, तो ऊपरी भाग में होता है, यानी सर्वाइकल भाग में होता है। दूसरा है घोड़ों में चोक इसोफेगस के किसी भी भाग पर हो सकता है, कोई फिक्स नहीं कि पशु के इसोफेगस के सर्वाइकल भाग पे होगा, किसी भी भाग पर हो सकता है। अब बात करते हैं अपन इसके लक्षण या सिम्टम की। रोगी पशु इसोफेगस में रुकावट या अवरोध के कारण खाना पीना बंद कर देता है। जब इसोफेगस का मार्ग ही अवरुद्ध हो गया या मार्ग रुक गया तो खाना पीना अपने आप ही बंद हो जाएगा। और इसोफेगस का मार्ग जब अवरुद्ध हो जाता है और पशु कोई भी आहार खाता है और वो अगर आमाशय में नहीं पहुंच पाता है तो पशु के अत्यधिक मात्रा में लार का सिक्रेशन होता है और पशु बेचैनी महसूस करता है। जब लार का अत्यधिक सिक्रेशन होता है और ग्रसिका का मार्ग अवरुद्ध हो जाता है तो पशु के क्या होता है, बहुत ज़्यादा पेन होता है। उसके कारण पशु जीभ बाहर निकाल कर रखता है ताकि उसके जो लार का सिक्रेशन होता है वो बाहर निकलता रहे और पशु को श्वास लेने में भी आसानी हो, इसलिए पशु जीभ को बाहर निकाल कर रखता है। और इसोफेगस के मार्ग में रुकावट आने के कारण पशु को श्वास लेने में कठिनाई होती है। नेक्स्ट लक्षण है कि पशु के श्वास लेने में दिक्कत होती है, लार का ज़्यादा सिक्रेशन हो रहा है, पशु जीभ को बाहर निकाल कर श्वास ले रहा है, तो इसी कंडीशन में क्या होता है कि रोगी पशु के आफरा आ जाता है। और जब अपन स्टोमक ट्यूब डालने की कोशिश करते हैं तो स्टोमक ट्यूब भी नहीं डाल सकते, वो भी वहाँ पे जहाँ पे इसोफेगस के भाग में रुकावट है वहाँ पे जाके रुक जाती है।
और रूमन में आफरा आने के कारण क्या होता है, रूमन की गति तेज हो जाती है और आफरा आने के कारण रूमन से सिस्टोलिक मर मर साउंड सुनाई देती है और हार्ट बीट है जो पशु की बढ़ जाती है। और अगर पशु आपके घोड़ा है तो घोड़े के शरीर पर अत्यधिक मात्रा में पसीना आता है। अब अपन ने इसोफेजियल ऑब्स्ट्रक्शन देख लिया, इसके कारण देख लिए, लक्षण देख लिए, तो अब अपने को बीमारी का डायग्नोसिस करना है कि पशु के कौन सी बीमारी है, इसोफेजियल ऑब्स्ट्रक्शन है या स्टोमेटाइटिस है या फेरिंजाइटिस है या इसोफेजाइटिस है, कौन सी बीमारी है। तो डायग्नोसिस अपन कैसे करेंगे, अकॉर्डिंग टू सिम्टम, दूसरा है अकॉर्डिंग टू हिस्ट्री, तीसरा कारक है आपके एक्सरे द्वारा, और चौथा है माउथ केक द्वारा फेरेंजियल ऑब्स्ट्रक्शन की जांच की जा सकती है। जब अपन पशु के माउथ केक लगाकर उसकी मुख गुहा या ग्रसनी ग्रसिका का ऑब्जर्वेशन करते हैं तो उसके माध्यम से अपने को पता लग जाता है कि पशु के फेरिंग्स में रुकावट है या इसोफेगस पार्ट्स में रुकावट है। लेकिन इसोफेजियल ऑब्स्ट्रक्शन का डायग्नोसिस करते समय इस रोग को निम्न रोगों के साथ विभेदित करना है, यानी इसका डिफरेंशियल डायग्नोसिस करना है। कई बार पूछ लेता है कि फिर इसोफेजियल ऑब्स्ट्रक्शन का डायग्नोसिस करते समय इसे किन किन रोगों के किन किन रोगों से विभेदित किया जा सकता है। तो पहला आपके इसोफेजाइटिस, दूसरा है इसोफेजियल स्टेनोसिस, इसोफेजियल स्टेनोसिस, तीसरा है इसोफेजियल परफोरेशन, चौथा है रूमिनल एटोनी और पांचवा है आपके रूमिनल टिम्पेनी। इन सभी रोगों से इसोफेजियल ऑब्स्ट्रक्शन का डिफरेंशियल डायग्नोसिस करना है। उसके बाद में आपकी बात आती है कि अपने को डायग्नोसिस हो गया, लक्षणों का पता है, तो उसके बाद पशु का उपचार या ट्रीटमेंट करना है। तो पशु का उपचार करते समय चाहे कोई सी बीमारी हो, सबसे पहले उस बीमारी के कारक को वहाँ से हटाना है कि जिस कारक की वजह से पशु की बीमारी हुई है उस कारक को हटाना है। कारक को हटाने के बाद में इसोफेजियल ऑब्स्ट्रक्शन का उपचार करते समय आपको क्या सावधानी रखनी है कि रोगी पशु का आहार और पानी है जो कुछ समय के लिए बंद कर देना चाहिए। और अपन ने इस इसोफेजियल ऑब्स्ट्रक्शन के लक्षणों में पढ़ा था कि रोगी पशु के आफरा आ जाता है, तो पशु को आफरे से निजात दिलाने के लिए जो पशु का लेफ्ट फ्लैंक होता है, लेफ्ट फ्लैंक या बाएं कोच में ट्रोकार कैनुला लगाकर उसकी गैस को बाहर निकाल देना चाहिए।
उसके बाद अगर पशु के फेरिंग्स और इसोफेगस, यानी जहाँ पे इस फेरिंग्स का भाग समाप्त होता है और इसोफेगस की शुरुआत होती है, उस पार्ट में अगर पशु के कोई वस्तु फंसी हुई है तो उस वस्तु को आप माउथ गैग लगाकर निकाल देनी चाहिए या निकालने की कोशिश करनी चाहिए। फोर्सेप वगैरह से अगर मान लो निकल जाए तो उस वस्तु को वहाँ से निकालने की कोशिश करें। अगर वो वस्तु निकलने लायक नहीं है तो पशु के माउथ गैग लगाकर उस वस्तु को स्टोमक ट्यूब या प्रोबिंग के माध्यम से धीरे धीरे स्टोमक की तरफ नीचे धकेलना चाहिए ताकि वो ग्रसिका का मार्ग है जो खुल जाए। ये तो है जो अपने को उसका प्राथमिक उपचार के रूप में करना है। और ये उपचार कर दिया अपन ने, मान लो उसके कोई भी रुकावट थी, उस रुकावट को अपन ने हटा दिया वहाँ से, उस अवरोध को ख़त्म कर दिया, तो उसके बाद में आपको क्या करना है कि पशु का कुछ सपोर्टिव और सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट है वो भी आपको देना है। यानी पशु के अत्यधिक मात्रा में लार का सिक्रेशन हो रहा था तो उस लार के सिक्रेशन को कम करने के लिए पशु को 10 एम एल एट्रोपिन सल्फेट का इंजेक्शन आता है, वो लगाना है। इसके बाद में कोई भी एक ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक है वो आप पशु को आईएम या आईवी मार्ग के माध्यम से दे सकते हैं। और कोई भी इंजेक्शन लगाते समय उसका मार्ग है वो अवश्य देखना चाहिए कि ये एंटीबायोटिक इंजेक्शन आईएम लगेगा, आईवी लगेगा या सबकट लगेगा। उसके बाद में अपन पशु का दो तीन दिन या कुछ समय के लिए आहार बंद करते हैं, पानी बंद करते हैं कुछ समय के लिए, तो उसमें पानी की कमी को रोकने के लिए, यानी पशु को डिहाइड्रेशन से बचाने के लिए पशु को, अगर बड़ा पशु है तो कम से कम हज़ार आठ सौ एम एल फ्लूइड थेरेपी है वो भी आईवी लगाना चाहिए। इसके अलावा जहाँ भी इसोफेगस के भाग में रुकावट आई है तो उसमें रुकावट के कारण क्या होता है, वहाँ पे इन्फ्लामेशन या सूजन हो जाती है, तो पशु को नसेड इंजेक्शन दिया जाता है। नसेड का मतलब होता है anti inflammatory drug, non steroid anti inflammatory drugs, जो आपके मार्केट में एनिफ्लेम एनपी के नाम से मिलती है, उसको आप 10 एम एल I am भी लगा सकते हो। इसमें आप कोई सा भी एंटी इन्फ्लामेटरी इंजेक्शन है जो यूज कर सकते हो, कोई ज़रूरी नहीं है कि आप एनिफ्लेम एन पी ही यूज करो, लेकिन वो नसेड होना चाहिए। इसके अलावा एलर्जिक रिएक्शन या कोई भी दुष्प्रभाव से रोकने के लिए अपन एंटी हिस्टामिनिक इंजेक्शन है, एविल, सी पी एम, जीट वगैरह इस नाम से आता है, वो भी 10 एम एल पशु को इंट्रामस्कुलर मार्ग से दिया जा सकता है। इसके अलावा अपन चाहे तो पशु को कॉर्टिकोस्टेरॉइड इंजेक्शन है वो भी लगा सकते हैं।
अब मान लो आपने सपोर्टिव ट्रीटमेंट भी कर दिया, सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट भी कर दिया, लेकिन पशु के इसोफेगस में अगर कोई वस्तु फंसी हुई है और वो वस्तु नहीं तो बाहर निकल रही है और नहीं नीचे जाने की स्थिति में है, नीचे भी नहीं जा रही, बाहर भी नहीं निकल रही, तो उस वस्तु को ऑपरेशन या सर्जरी के माध्यम से हटाकर बाहर निकाल देना चाहिए। इसोफेजियल ऑब्स्ट्रक्शन का यही एकमात्र उपचार है। तो ये आपके पाचन तंत्र से संबंधित चार बीमारी है, वो कंप्लीट हो जाती है। धन्यवाद।